गुड मारिंग स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे इस एम आर एंड वॉजवर का यूज तो हमने बच्चो ये चैप्टर कम्प्लीट कर लिया था, हमने पढ़ा इस एम आर एंड वॉजवर का यूज इसका यूज हम तब करते हैं बच्चो जब हम किसी भी एक व्यक्ति के बारे में एक परसन के बारे में एक अनिमल के बारे में और एक चीज के बारे में बात करते हैं, सिंगूलर के बारे में बात करते हैं, हम वहां पर यूज करते हैं इसका और अगर हम एक से ज़ादा के बारे में बात करेंगे तो हम करेंगे आर का यूज और आई के साथ चीजों के बारे में बात करेंगे तो वर आ जाएगा, is that clear, अगर present है तो is और are और past है तो was and were, ठीक है, I use with always am, ठीक है, अब fill in the blanks in each sentence with the correct option, हमें क्या करना है, हमें जो lines दी गई हैं, उन्हें पढ़के correct option पर टिक लगाना है, I blank going to watch a movie, मैं today, मैं movie देखने जाऊंगा, आज य जाऊंगी, तो I के साथ हमेशा क्या लगेगा, मैंने आपको बताया था, M, ठीक है, clear, it blank very hot today, आज बहुत गर्मी है, यानि कि present की बात हो रही है, गर्मी की बात हो रही है, है न, तो क्या हैगा, singular है गर्मी, is, मीना, रोहित and सुमित are football players, मीना, रोहित और सुमित तीन जने, तो यह तो क्या हो गए, plural हो गए, है न, football players, क्या है, यह football खेलने वाले हैं, तो क्या आएगा इसमें, R, ठीक है, they blank not present in the party yesterday, यहाँ देखिए, गौर करिए, they, they not present in the party, वो party में नहीं आये थे, present नहीं थे yesterday, कल की party में, बीट गया, past है, तो past में वे, बहुत सारे लोग है, त अब, Nina blank a great dancer when she was young, Nina बहुत अच्छी dancer थी, जब वो, छोटी थी, अब वो बड़ी हो चुकी है, मतलब, पुरानी बात कर रहे हैं, यह लोग, अब Nina तो singular है, एक जना है, तो was आएगा, बहुत सारों के liver आएगा, और अगर present की बात होगी, today is आगया, है न, ठीक है, और today में, और अगर present में कोई word बहुत सारे होंगे, तो आएगा R, ठीक है, चलिए, यह है इसकी second exercise, find the errors in the given sentence and rewrite them correctly, one is done for you, हमें क्या करना है, बच्चों जो sentence दिये हुए हैं, उनके error, गलतिया देखनी है, इसमें और गलतिया सही करनी है, ठीक है, अब the key are on the shelf, तो यह जो sentence हमें सही करक है, the key is on the shelf, अब चाबी तो एक ही है, पर यहां पर आर क्यों दे रखा है, फिर, गलत है यह, तो चाबी एक ही चाबी है, की स्थोड़ी है, की है, बस singular है, तो इस आना चाहिए, not R, ठीक है, तो सही कर रखा है, यह, ऐसे ही करना है हमें, शिवानी एंड संजना इस फ्रेंड अब इस थोड़ी आएगा यहां पर, क्योंकि यह तो एक जना थोड़ी है, दो है, यह तो शिवानी और संजना दोनों है, तो दोनों के लिए प्लूरल्स हो गए है यह तो, तो क्या आएगा, आर, शिवानी एंड संजना आर फ्रेंड्स, अब the children is cleaning their room, अब देखो बच्च के साथ आर, आई तो मतलब मैं ही हुआ, बस एक ही जना हुआ, और आई के साथ तो हमेशा क्या लगता है, I am in Delhi last week, ठीक है, हमें सिर्फ इनके जो error से इनकी गलतियां है, वो सुधार के लिखनी है, this are a very beautiful dress, यह dress बहुत सुन्दर है, तो dress, एक ही dress के बारे में बात हो रही है, पर यह R क्यों आ रहा है फिर, तो क्या आएगा, this is a very beautiful dress, यह जो dress है, वो बहुत beautiful है, ठीक है, तो बच्चों आपको समझ में आ गया होगा, इस MR आप इसको copy में करिए, और समझी है, ठीक है, thank you so much, आगे का हम, next video में पढ़ेंगे,